कोरियन कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में धूम मचा लेने के बाद फेस SHEET MASK अब ग्लोबलाइज्ड हो चले हैं। किसी भी बड़े ब्रांड का आप नाम लीजिए, may be Sugar, Nykaa, Garnier, Innisfree, Body Shop, Face Shop, इन सभी ने अपना खुद का फेस SHEET MASK क्यूरेट किया हुआ है और बहुत ही एक्सपेंसिव प्राइसेस में हमें अवेलेबल कराया हुआ है। जी हाँ, it ranges from rupees hundred to rupees twelve hundred. यहाँ तक कि नायका, जो इन सभी ब्रांड्स के प्रोडक्ट्स हम तक डिलीवर करता था, इसने भी अपने खुद के फेस SHEET MASK लॉन्च किए हैं। आप चाहें तो उन्हें ट्राई कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। लेकिन मैंने सोचा कि मैं अपने परिवार के बहुत सारे पैसे बचा सकती हूँ उनको ये सिंपल सा तरीका समझा के और बहुत ही सिंपल एक्टिव इंग्रेडिएंट से इंट्रोड्यूस करवा कर। तो अगर आप अपने पैसे बचाना चाहते हैं और बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट्स अपनी स्किन के लिए पाना चाहते हैं तो आज के वीडियो सिर्फ आपके लिए है। पूरी वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो पैसे भी बचेंगे और नए आइडियाज भी दिमाग में आएंगे। So make your call and watch the entire video. Hello to my beautiful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे हैं। मेरे बहुत सारे प्यारे से सब्सक्राइबर्स और मेरे उनसे भी ज़्यादा नॉन सब्सक्राइबर्स जो कि चैनल को देख रहे हैं, which amounts to 3.4 million people. जी हाँ, आप सभी चैनल को अगर SUBSCRIBE कर लेंगे तो सोचिए हम कौन सा वाला क्या चीज़ सेलिब्रेट कर रहे होंगे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। It is important for the creator. ये ज़रूरी है हमारे चैनल के लिए, हमारे चैनल की हेल्थ के लिए कि आप SUBSCRIBE करें। और करंट सब्सक्राइबर्स के लिए बहुत मैंडेटरी है, ज़रूरी है कि वीडियोस को लाइक करें। आप लोग भूल ही जा रहे हैं आजकल। What's going on, this is not fair. फिर मैं कट्टी हो जाऊंगी, मैं पहले ही बता रही हूँ। सो प्लीज़ जल्दी से लाइक करिए और भूलना भी नहीं है। मैं याद ना दिलाऊं तो लाइक ही नहीं करेंगे। सो एज स्टेटेड, आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूँ पांच हाइड्रेटिंग मास्क जो कि आपकी स्किन को वो रेडियंस दे सकते हैं, वो ग्लो दे सकते हैं, वो चार्म दे सकते हैं जो इतने सारे फेशियल भी आपको नहीं दे पाए। सबसे पहले आपको समझना होगा कि फेस SHEET MASK है क्या। देखिए, वो कपड़े जैसा टुकड़ा जिसमें आंखें बनी होती हैं, नाक के लिए स्पेस होती है, नॉस्ट्रल्स के लिए और आपके माउथ के लिए स्पेस होती है, जिसको हम अपनी स्किन पर लगाते हैं किसी पर्पस के लिए, obviously that is your face sheet mask. अब ये कपड़े जैसा मटेरियल क्यों है? ये कपड़े जैसा मटेरियल इसलिए है ताकि ये ज्यादा एब्जॉर्ब कर सके। एब्जॉर्ब कर सके, हमें तो स्किन को देना है ना। जी हाँ, देखिए जब आप मुल्तानी मिट्टी का फेस पैक लगाते हैं तो वो झट से सूख जाता है, सूख जाता है ना। लेकिन अगर आप फेस SHEET MASK उसके ऊपर लगा दें तो एक तो मास्क जल्दी से सूखेगा नहीं, हम हमारी स्किन को अच्छे से रेगुलेट कर सकते हैं, ज्यादा समय के लिए वो इंग्रेडिएंट आपकी त्वचा पर रह सकता है। हमारी त्वचा अगर कितनी भी ढीठ हो उसको पीने का टाइम मिलता है। तो यही काम फेस SHEET MASK आपके फेस के लिए करता है। मार्केट में अवेलेबल सभी SHEET MASK वेट फॉर्म में होते हैं, यानी कि वो सारे के सारे इंग्रेडिएंट जो हम आपकी स्किन को देना चाहते हैं वो उसमें ऑलरेडी डिप्ड होते हैं। हमें सिर्फ उसे पैक से निकालना होता है और अपने स्किन पर लगा लेना होता है। देखिए, मैं तो बहुत स्केप्टिकल होती हूँ कि उनमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स हैं। जो इंग्रेडिएंट्स लिखे होते हैं वो भी हम डिकोड नहीं कर पाते कि whether और not it is good for our skin. बस बाहर जो लिखा होता है हमें उस पर ही रिलाई करना होता है, ना हम इनके बारे में पढ़ पाते हैं।
इसीलिए यहाँ पर मैं आपके साथ जो शेयर कर रही हूँ वो है कंप्रेस्ड फेशियल मास्क। देखिए ये मैंने मिनीसो से लिया है, बहुत ही चीप है। दिस इज 190 रुपीज के 30 पीसेस हैं, अप्रॉक्सीमेटली छह रुपए का एक पीस आपको मिल जाता है, विच इज मतलब काफी ज्यादा कन्वीनियंट और, और काफी ज्यादा इकोनॉमिकल। ये इस तरह से आता है, इसको आप इस तरह से ओपन करते हैं और ये फेस SHEET MASK कैप्सूल की तरह होता है। जैसे ही आप इसको पानी में डालते हैं, मैं आपको साइड में दिखा दूंगी, ये पूरी तरह से क्योंकि कंप्रेस्ड फॉर्म में है ये खुल जाता है और आपका फेस SHEET MASK रेडी हो जाता है। अब आप इसको जिस चीज में डिप करना चाहें आप आराम से कर सकते हैं, आसानी से कर सकते हैं और इसका एप्लीकेशन अपनी स्किन के लिए कर सकते हैं। अब मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पांच hydrating facial mask depending upon आपकी स्किन कैसी है या आपका पर्पस कैसा है। तो सबसे पहला हाइड्रेटिंग मास्क मैं शेयर कर रही हूँ तैलीय त्वचा के लिए, यानी कि ऑयली स्किन के लिए। बहुत सारे स्किन टाइप्स ऐसे होते हैं जिनका गर्मियों के मौसम में इतना ज़्यादा ऑयल सिक्रीशन होता है कि चेहरा हर वक्त ऑयली लगता है। जी हाँ, मैं भी उन्हीं में से हूँ। तो ऑयली स्किन के जितने भी लोग हैं या जो इस कैटेगरी में गर्मियों में स्पेशली आ जाते हैं, उन सभी लोगों के लिए ये मास्क काफ़ी हाइड्रेटिंग है। इसके लिए सबसे पहले एक बोल में आपको लेना है तीन से चार बड़े चम्मच रोज वाटर यानी कि गुलाब जल। अगर आप गुलाब जल के लिए कंफर्टेबल नहीं है तो आप नॉर्मल पीने वाला पानी भी ले सकते हैं, नो प्रॉब्लम। इसमें आपको लेना है one tablespoon of chia seeds यानी कि तुकमरिया के बीज। ये इतने हाइड्रेटिंग होते हैं that I am not explaining it, मैं बिल्कुल नहीं बताने वाली हूँ क्योंकि मैं बहुत बार बता चुकी हूँ। इसको आप पंद्रह से बीस मिनट के लिए रहने देंगे, ये बिल्कुल फूल जाएंगे और अपने साइज से पांच से दस गुना बड़े हो जाएंगे। इसके बाद आप इसे पीस लेंगे, अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और उसके बाद आपका जो रेडीमेड मास्क है आप उसको खोल लीजिए। इसमें आप अपना मास्क को अच्छे से you know फैला लीजिए और इसको अपने चेहरे पर लगाकर ट्वेंटी मिनट्स के लिए रहने दीजिए। बीस मिनट में आपकी स्किन वो सारा का सारा हाइड्रेशन पी जाएगी, वो सारी ब्यूटीफुल प्रॉपर्टीज जो ओमेगा थ्री एवरीथिंग जो chia seeds में है वो आपकी स्किन को मिलेगा, कोलाजन बूस्ट होगा, आपकी स्किन इतनी टाइट एंड सॉफ्ट हो जाएगी ना, आप बोलेंगे कि भैया बेहतरीन। फेशियल में भी आपके इतना ज्यादा निखार नहीं आएगा जितना इस मास्क से आ जाएगा। तो इसको आप अपने चेहरे पर लगा रहने दीजिए बीस मिनट मात्र, फिर आराम से उतारिए, wash your face and you are good to go. Hydrating mask number two, और ये है उन लोगों के लिए जिनकी स्किन बहुत ड्राई है। अब ड्राई स्किन क्या करती है, काफी स्ट्रेच होती है, फ्लेकी हो जाती है, you know बहुत ज्यादा खुश्की महसूस होती है। तो इनको क्या करना है, आपको चाहिए मात्र रॉ मिल्क। जी हाँ, एक चम्मच रॉ मिल्क की कीमत आप क्या जानो। आप अपने मास्क को ओपन कर लीजिए, इस पर रॉ मिल्क अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए और इसको अच्छे से, ताकि ड्रिप ना हो, अपने चेहरे पर लगा लीजिए। आप चाहें तो बीस मिनट से ज़्यादा भी इसको अपने चेहरे पर रख सकते हैं। जब ये हल्का हल्का सूखने लगे आप दोबारा से इस पर एक लेयर मिल्क की लगा सकते हैं। And believe me, raw milk आपकी स्किन के कम्प्लेक्शन के लिए, आपकी स्किन की क्वालिटी के लिए, मतलब जो काम कर सकता है ना, जो चार्म इसमें है, वो कोई चीज़ ड्राई स्किन के लिए नहीं कर सकती। इट इज़ दैट पोटेंट. इसके अंदर इतनी सारी क्वालिटीज़ होती हैं। रॉ मिल्क का मतलब होता है जो पैस्चराइज्ड ना हो, जो उबला हुआ ना हो।
हालांकि पैस्चराइज्ड बिना तो कोई दूध मिलता नहीं है, अनटिल अनलेस आपके घर में, अ, you know cattle milk आता हो। अदरवाइज आप ये कर सकते हैं कि जो पैस्चराइज्ड मिल्क आया है उसका ही इस्तेमाल कर लीजिए। You know the best of the resources जो हमारे आसपास अवेलेबल हैं। तो ड्राई स्किन के लिए it is only one ingredient and that is raw milk. Hydrating mask number 3, और ये है पोस्ट सन एक्सपोजर, यानी कि जब आप तड़कती भड़कती धूप से घर वापस आए और आपको इतना ज़्यादा इरिटेशन महसूस होती है कि बस ठंडक मिल जाए किसी तरह, कूलर के आगे बैठ जाते हैं, एसी के आगे बैठ जाते हैं, पंखा चला लेते हैं, वट एवर इट इज़, तो आप लोगों के लिए ये मास्क काफ़ी ज़्यादा सूदिंग हो सकता है। और स्किन पर जितनी भी इचनेस हो जाती है, धूप की वजह से जो परेशानियां हो जाती हैं, वो गॉन। क्या करना है, आप लोगों को घर वापस आना है, मुंह धोना है अच्छे से, रिलैक्स करना है, बॉडी टेम्परेचर को नॉर्मलाइज करना है, और उसके बाद जो फल घर पे अवेलेबल है, it should be water based fruit है ना, तो जो मस्क मेलन है, वाटरमेलन है, मैंगो है, पपाया है, जो आपके पास अवेलेबल है उसका जूस अपने मास्क पर लगाइए, अपने चेहरे पर इसे लगाइए, फ्रूट्स भी खाइए और मास्क जो आपकी स्किन पर लगा है वो स्किन को भी खिलाइए। आप देखेंगे कि आप इतना रिफ्रेशिंग हो ही नहीं सकते थे। अभी तक हम क्या करते थे, धूप से आके बस पानी पीते थे घट घट, तो इंटरनली थोड़ा अच्छा लगता था। जब फेस पर लगाएंगे ना तो पूरा स्कल इतना ठंडा हो जाता है ना, मतलब वाटरमेलन, ठंडा वाटरमेलन का जूस अगर आपने लगा लिया, विटामिन सी का ऐसा गजब का डोज है ना कि आपके जो पैकेज्ड, अ, ये आते हैं फेस SHEET MASK, सब फेल, सबके सब फेल। फ्रेश फ्रूट का मास्क लगा के देखो, मैं कह रही हूँ मेरी बातों पे तो कतई विश्वास मत किया करो, करिए और साक्षात खुद देखिए कि क्या कर सकता है आपकी स्किन के लिए। You are going to love it. Hydrating mask number 4 and that is anti ageing. अगर आप 35 साल से बड़े हैं या फिर आपके चेहरे पर कोई भी साइन ऑफ एजिंग आ गया है, डार्क स्पॉट आ गया, रिंकल आ गया, fine lines आ गई हैं, स्माइल लाइंस आ गई हैं, जो भी लाइंस आ गई हैं, तो आप इस मास्क का इस्तेमाल अपने लिए कर सकते हैं as many times as you want. सिर्फ एक इंग्रेडिएंट ऐसा है जिसको लगातार नहीं कर सकते, वो मैं बताती हूँ। सबसे पहली चीज जो आपको चाहिए वो है एक चम्मच एलोवेरा जेल। नेचुरल है तो बहुत ही बढ़िया, नहीं है तो मार्केट ब्रॉड भी आप ले सकते हैं। इसमें आपको लेना है अप्रोक्सीमेटली आधा चम्मच ग्लिसरीन। जी हाँ, हाइलोरोनिक एसिड जो आप करते रहते हैं ना, वही है ये। नॉन कमेडोजेनिक है, कुछ नहीं होगा स्किन को। मैं बोल रही हूँ ना, मैं यहाँ बैठी हूँ, कहीं नहीं जा रहा है चैनल, यहीं पर है। कुछ भी हो जाए वापस आके लिख दीजिएगा, नहीं होगा अनटिल एंड अनलेस आपकी स्किन पर ऑलरेडी सेंसिटिव है या कोई इशू चल रहा है, then I can not say obviously. Otherwise normal condition में आपकी स्किन को ग्लिसरीन कुछ नहीं करेगा, अच्छा ही बनाएगा, ठीक है। थर्ड आपको इसमें लेना है रोज वाटर। आप बिल्कुल जितना देखिए एलोवेरा किस क्वालिटी का लिया उसके हिसाब से आप रोज वाटर ऊपर नीचे कर सकते हैं, ताकि कंसिस्टेंसी थोड़ी फ्लोई चाहिए ना, हमें तो मास्क पे लगाना है तो थोड़ी लिक्विड ही चाहिए हमें, तो आप उस हिसाब से रोज वाटर मिला लीजिए। मैंने यहाँ पर आधा चम्मच लिया है। और इसमें आपको लेना है एक बूंद एसेंशियल ऑयल, सिर्फ एक बूंद एसेंशियल ऑयल जिसके लिए आप कंफर्टेबल हैं, जो आपको पसंद है, ठीक है। होहोबा ऑयल है आप वो लगा लीजिए, जो अवेलेबल है वो आप लगाइए, अच्छे से मिक्स कीजिए। मैंने होहोबा ऑयल का यहाँ इस्तेमाल किया है। अच्छे से स्प्रेड करके अपने चेहरे पर लगा लीजिए, 20 मिनट के लिए रहने दीजिए। उसके बाद रिमूव करके हल्की सी मसाज करके चाहे तो वाइप ऑफ कर लीजिए, अदरवाइज रहने दीजिए, ऐसे ही स्किन को पीने दीजिए। और फिर आप देखिए क्या कमाल हो जाता है। जिस इंग्रेडिएंट की मैं बात कर रही थी जो आपको रिपीटेडली यूज नहीं करना है वो है एसेंशियल ऑयल। बाकी चीज़ें आप रेगुलरली यूज कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम एट ऑल, लेकिन एसेंशियल ऑयल फ्रीक्वेंटली यूज नहीं किया जा सकता स्किन पर। चाहे तो वीकली ऐड कर लीजिए, नहीं तो 15 दिन में एक बार। That's all. Hydrating mask number 5 जो कि है कोलेजन बूस्टिंग मास्क, जो कि रात के समय यानी कि सोने से पहले आपको लगाना है, तो हम इसको बिफोर बेड मास्क बोल सकते हैं। और ये आपकी स्किन को इस कदर डिसिप्लिन बना देता है, इतना रेडिएंट बना देता है कि इसके रिजल्ट्स आपको नेक्स्ट डे मॉर्निंग इमीडिएट दिख जाते हैं। जी हाँ, इसके लिए आपको लेना है एक बोल में खीरे का रस। अब देखिए आप जैसे मर्जी निकालना चाहें, ब्लेंडर खस के जैसे मर्जी आप निकाल लीजिए अच्छे से, बहुत थोड़ा सा चाहिए, अप्रॉक्सीमेटली एक चम्मच। इसमें आपको लेना है बहुत थोड़ा सा कोकोनट ऑयल, कॉमेडोजेनिक होता है, पिंपल्स हो जाएंगे, ब्ला ब्ला ब्ला। देखिए यहाँ पर हम इसको डाइल्यूटेड फॉर्म में ले रहे हैं, कोई परेशानी आपकी स्किन पर आपको नहीं होगी, आई अश्योर यू दैट. और इसमें आपको लेना है पिंच ऑफ टर्मरिक यानी कि हल्दी, ठीक है, किचन हल्दी है तो भी थोड़ी सी और कस्तूरी हल्दी है तो थोड़ी सी ज़्यादा ले सकते हैं। अच्छे से मिक्स करके अपने मास्क पर फैलाइए, चेहरे पर लगाइए, 20 मिनट के लिए रहने दीजिए, फिर हटाइए, मसाज कीजिए, चाहे तो वाइप ऑफ कीजिए, नहीं करना है मत कीजिए, ऐसे ही सो जाइए। इसको आप रोज ना करें जिनको बहुत जल्दी जल्दी पिंपल्स होते हैं, लेकिन पिंपल्स होते हैं इसलिए हम ये नहीं यूज करेंगे, दैट्स रॉन्ग। कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कितनी फ्रीक्वेंसी आपकी स्किन चाहती है और उस हिसाब से आप ऑल्टर कर लीजिए, सिंपल। जब आप इसको अगले दिन देखेंगे ना अपना चेहरा, तो प्लीज वापस आके लिखना, हाँ सिर्फ अकेले अकेले खुश नहीं हो सकते भाई, हमें भी तो जानना पड़ेगा ना। तो वापस आइए और हमें बताइए कि कौन सा वाला मास्क आपने यूज किया और कितनी खुशी आपको मिली। खुशी तो डेफिनेटली मिलने वाली है, बस हमें जानना है कि कितनी खुशी मिली। मास्क एप्लीकेशन से रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा बातें जो मैं आपको बताना चाहती हूँ वो ये है कि क्लीन हैंड से आपको काम करना है। मास्क कभी भी कभी भी अनधुले मुंह में नहीं लग सकता, इसीलिए पहले मुंह धोना होता है और उसके बाद आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तीसरा, अगर आप मास्क लगाने के बाद लेट सकें तो बिलीव मी, जो स्ट्रेच आपकी स्किन को मिलता है, नेचुरल ग्रेविटी जो आपकी स्किन पर हेल्प करती है, वो तो बखान किया ही नहीं जा सकता। इसीलिए मास्क लगा के अगर लेट सकें तो बेहतर। ऐसा नहीं है कि नहीं लेट पाए तो अरे गलत हो जाएगा, लेकिन अगर लेट जाएं तो बेहतर रिजल्ट्स आपको मिलेंगे।
मास्क को बहुत लंबी अवधि तक लगाने की कोशिश मत कीजिएगा। अनटिल अनलेस आप रॉ मिल्क लगा रहे हैं तो चलिए 20 की जगह 40 मिनट लगा लिया, दैट्स फाइन। लेकिन जहां पर मिक्स एंड मैच होता है, ज़्यादा देर के लिए आप अपने चेहरे पर नहीं लगा सकते। अगर आप अपने मास्क में, किसी भी मास्क में हल्का सा भी नींबू निचोड़ रहे हैं तो आप इसको यूज़ मत कीजिए, क्योंकि नींबू कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में स्किन पर रहेगा तो स्किन जल सकती है। प्लीज़ ऐसी बेवकूफ़ी ना करें, ठीक है। तो हमेशा की तरह आशा करती हूँ कि मेरे परिवार को मेरी ये प्रस्तुति भी पसंद आई होगी। ये पांचों ही हाइड्रेटिंग मास्क आपको बहुत पसंद आएंगे जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे। लेकिन जैसा मैंने कहा, अकेले खुश नहीं होना, वापस आके हम सबको बताना है कि आपको क्या-क्या चैलेंजेस आपने फेस किए, क्या-क्या बेनिफिट्स आपको हुए और कितने खुश आप हुए। आप सभी के मैसेजेस पढ़ के बिलीव मी मेरा कॉन्फिडेंस अनदर लेवल रहता है, जो कि मैं अपनी हर सब्सिक्वेंट वीडियो में आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। आप सभी का प्यार, आप सभी का विश्वास, आशीर्वाद ऐसे ही मुझ पर, मेरे चैनल पर बना रहे और मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग और अमेजिंग चीज़ें आपके लिए लेकर आती रहूँ, यही मेरी कोशिश रहेगी। So please do not forget to like the video, share it with your friends and family and do tell them that there is somebody called Preity Prerna who sharing all the amazing things for you. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में विद समथिंग मैजिकल। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए और preity prerna के सभी चैनल से जुड़े रहिए। व्लॉग्स आने स्टार्ट हो गए, do check them out. Take care.